मिशन इम्पॉसिबल उन गिने चुने फ्रेंचाइजी में से एक है जो अपने दम पर हरदम कुछ नया करते हुए आगे बढ़ रही है। मिशन इम्पॉसिबल इस फ्रेंचाइजी की अब तक की फिल्मों में से सातवीं फिल्म बनने वाली है। हालांकि मिशन इम्पॉसिबल के दो पार्ट अनाउंस हो चुके हैं, उनमें से पहला पार्ट आज रिलीज हो चुका है और आज की ये मूवी इस बात की पूरी तरह से गारंटी देती है कि फ्रेंचाइजी ने अपना रेपुटेशन पूरी तरह से हाई स्टैंडर्ड पे मेंटेन किया है। एक के बाद एक आने वाले अनबिलीवेबल और शरीर के रोंगटे खड़े करने वाले स्टंट और देशों दुनिया को बचाने वाली उतनी ही तगड़ी कहानी जिसमें गुड वर्सेस इविल वाला वही पुराना फॉर्मूला यूज़ किया गया है। एआई को पूरी तरह से दुनिया को तबाह करने वाला होता और साथ ही में एक्शन का एक्स्ट्रा डोज। इसी कारण अन्य कई सारे मायनों में ये फिल्म आपके लिए मोस्ट वॉचेबल बन जाती है। इस फिल्म की शुरुआत से ही ईथन हंट के आईएमएफ वाली दुनिया में एआई ऑपरेटिंग सिस्टम एंटिटी का नया चैप्टर शुरू हो जाता है। एआई ऑपरेटिंग सिस्टम एंटिटी पूरी दुनिया को इस तरह से तबाह करने पे तुली थी जिस तरह से इस दुनिया में कोई खराबी आ गई हो। एंटिटी पूरी तरह से बेकाबू हो गई थी। उसे काबू करने के लिए, पूरी तरह से स्टॉप करने के लिए ईथन हंट को एक चाबी चाहिए थी जो दो पार्ट में बिखरी हुई थी। एंटिटी को पूरी तरह से स्टॉप करने के लिए कोई की ही होगी, लेकिन इस बात के लिए ईथन हंट पूरी तरह से श्योर नहीं था। लेकिन अब तय किया है तो उस की की खोज में उस रास्ते पे ईथन हंट निकल जाता है। उस की को पाने के लिए ईथन हंट के रास्ते में बहुत सारी परकीय शक्तियाँ अपना हस्तक्षेप कर रही होती है। इस फिल्म का सफ़र यहीं पे ख़त्म नहीं होने वाला है। अरे दोस्तों, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। मैं पूरे दावे के साथ में ये बात कह सकता हूँ कि पूरी दुनिया में इस फिल्म के एक्शन और स्टंट की इस तरह से हवा फैल गई है। एक्शन की बात ही पूरी तरह से निराली है। tom cruise इस फिल्म में पूरी तरह से दौड़ रहे हैं, रॉन्ग साइड से गाड़ी चला रहे हैं, कार के ऊपर से, बाइक के ऊपर से बिना जान की परवाह किए है जंप कर रहे हैं, बड़े बड़े बिल्डिंग के ऊपर इस तरह से चल रहे हैं जैसे बाजार में घूम रहे हैं। इतने सारे फिल्म के प्लस पॉइंट से फ्रेंचाइजी के डाई हार्ड फैन को अंदर से गुदगुदी ही होती होगी। इस फिल्म का स्क्रीन प्ले एक तरह से उस की को पाने का एक ट्रेवलॉग है। तो इस फिल्म की कहानी में कहीं भी छोटे छोटे लूपहोल्स नहीं देखने को मिलेंगे। फिल्म के माइनस पॉइंट की बात करें तो फिल्म की सिनेमेटोग्राफी और एडिटिंग यहाँ पे मार खा जाती है। अभिनय की बात करें तो इस फिल्म के लिए tom cruise के डेडिकेशन को पूरी तरह से सलाम करना पड़ेगा। मतलब दोस्तों, क्या बंदा है, अपने स्टंट तो खुद ही करता है, लेकिन हर एक स्टंट को इस तरह से डिज़ाइन करता है कि वो अनबिलीवेबल हो जाते हैं। जितनी ही फ्रेंचाइजी पुरानी हो रही है, इसका हर एक कैरेक्टर उतना ही मैच्योर हो रहा है। बीते हुए हर एक साल के साथ में इस फिल्म के हर एक कैरेक्टर के साथ में लोगों की इमोशनल अटैचमेंट बढ़ती ही जा रही है। विंग रैम और सिमन पेग ने इस फिल्म में बहुत ही बढ़िया और ज़बरदस्त अभिनय किया है।
लोथर और बेंजी की कॉमेडी सेंस से एयरपोर्ट वाला सीन बहुत ही मस्ट वॉचेबल बन चुका है। वेनेसा किर्बी को अपने हिस्से का ज़बरदस्त तगड़ा स्क्रीन टाइम मिला है, जिस कारण उसने अपने डबल शेड वाले किरदार में पूरी तरह से जान डाल दी है। ईसाई मोरालिस इस फिल्म में एक ज़बरदस्त विलन गैब्रियल के रूप में दिखाई दे रहे हैं। ओवरऑल बात करें तो इस फिल्म के पहले पार्ट से जो एक्सपेक्टेशन थी उससे पूरी तरह से इस फिल्म ने डिलीवर किया है। इस फिल्म में कहानी के हिसाब से जो भी नए किरदार आए हैं वो कहीं पे भी बोर नहीं करते हैं। डायरेक्टर क्रिस्टोफर मैक्यूरी ने इस फिल्म का एंड सीन इस तरह से डिज़ाइन किया है कि आपका सेकंड पार्ट के लिए इंटरेस्ट बना ही रहेगा। इस बार इस फिल्म के लिए tom cruise कहीं एवरेस्ट से ही ना कूद जाए, मतलब tom cruise ये नाम ही काफ़ी है। Mission impossible dead reckoning part one ये फिल्म आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताना। मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नए Review के साथ में और एक नई फिल्म के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।